नमस्कार मैं हुई इश्वर स्वागत है आप सभी का आज के व्लॉग में आज के वीडियो में और आज है 21 जून एंड मंडे आज है 21 जून और है सो मुआर तो आज विजूल एका दशी होने की वज़े से माता जी का उपवास है लेकिन मेरा डाइट चालू है मतलब थोड़ा तकलीफ है फास्ट नहीं मैं एफोर्ट कर सकता तो माता जी ने खिचडी बनाई है खिचडी तो मैं खाऊंगा लेकिन मैं भूका नहीं रह सकता डेड़ से मिनिमम डेड़ गंटा मैक्जिमम दो घंटे में मुझे थोड़ा हो या कुछ भी हो खाने के लिए कह खा गया है कि थोड़ा कुछ भी आप खा सकते हो लेकिन आपको खाना जरूरी है अदरवाइस इंस्यूलिन का मतलब वह उनको पता आयुर्विदिक जो है डाइटिशन उनने बताया है तो मैं अभी खाने जा रहा हो खिचडी आज का ब्लॉक शुरू हुआ है लेट मिलता ह करने के बाद थोड़ी देर के बाद आप लोगों से मिलता हूं इस कि दोड़ी आप रहा हुआ है जाँ झाल ओड़ी आप ट्या चाहिएवण भ्ल sì जाप टू पड़ी आप एड़ी आप लोगप जो वह ठाप यहा हुआ तो को प्रिव नश्यूर्स का मतले पूगज का बाद बाद तो भाद नश्यू आप जो थाफ को बाद बाद तो हमारा लंज होने के बाद मैंने थोड़ा आराम भी किया रिलक्स किया और एडिटिंग कम्प्लिट कर दी कल के व्लॉक की और कल ट्यूजड है मंगल बार तो क्रेटिव यूट्यूब चैनल पर एक क्रेटिव वीडियो भी डालना है लेकिन वह अभी तक सिलेक्ट नहीं किया वीडियो और एडिट भी नहीं किया है तो सर्प्राइज आपको पता चलेगा ही क्या है वह तो उसको एडिट नहीं किया अभी तक उसको रात में एडिट करके कंप्लेट करके फिर में अप्लोड कर दूंगा लेकिन आपको कल वह देखने को को जरूर मिलेगा कुछ ना कुछ क्रियेटिव चैनल पर आपको मंगलवार को देखने को जरूर मिलेगा और अभी एक बड़ी बात आप लोगों को दिखा देता हूं हमारे अंकल के मतलब जो हमारे फ्लोर पर जो अंकल रहते हैं उनका काम चालू था तो हमारे पास यह चार मेने तक टेबल उन्हीं के पास था हमने मांगा भी नहीं और पूछा भी नहीं कर दो बाद में हम देख लेंगे जो होगा वह तो अंकल बोले कि नहीं मैं अभी उसको फिनिश वगरा करके कलर करके सब फिनिश करके आपको दे दूंगा तो आक्चुली वह कलर वाल यह वाला हमारा टेबल है और यह वाला अंकल का टेबल है तो देख दिफरेंच बेविन इस तो टेबल से ही हॉज अघुकिन आफ ऐंफ फिट बेविन हाफ एन वन फित तो उसको उस का कलर वाले ने देख लोग धेख वियें गडполне ये गड्या रिधाश ये पुराना टेब अभी ग्रे कलर कैसे कोई इससलेक करेंगा कैसे टेल बिल्कूल अप्र लागता ग्रे कलर तो अभी जाता हो अंकल के पास और उनको बोलता हो उआच्छलिं उनको भी पसंद नहीं से जाके मिलता हो और देखते काउन सा कलर फाइनल कर ते है by the way this is beautiful sunset after so many days I am recording this sunset so please enjoy it यह देखो यह रहा sunset enjoy करो अरे color चाहिए oil paint चाहिए oil paint आदा लिटर coffee brown color coffee brown और एक टर्पेंट आदा लिटर कोफी ब्राउन कुलर चाहिए color oil paint में coffee brown और आदा लिटर और आदा लिटर टर्पेंट आई कि अब आदा ब्राउन चाहिए ना कोफी ब्राउन हाँ टेवल को मारने का यह कितने का है यह अदा लिटर कोफी चुका है लगबग अवि उसको सुखने के लिए लगा दिया है माता जी खाना बना रही है तो शायद से हाँ रात थोड़ी हो चुकी है खाने का वक्त तो हो ही चुका है रात हो चुकी है खाने का वक्त भी हो चुका है as usual तो खाना खा लेते हैं मिलता हूँ आप लोग उनसे खाना खाने के बाद और करेटिव चैनल के लिए वीडियो मेंने प्रिपेर कर लिए एडिट कर लिए अभी वह अप्लोड हो जाएगा वह आपको कल क्रेटिव चैनल पे भी सुबह नौ बज़े देखने को मिलेगा और शायद से जब तक यह व्लॉग अपलोड होगा तब तक वीडियो अपलोड हो तो मिलता है खाना खाने के बाद थोड़ी देर के बाद तो माताजुने खाना बहुत ही अच्छा बनाए था खाने में बैंगन और आलू की सबजी थी ग्रेवी वाली जो आप देख चुके हो बहुत अच्छी बनी थी बैंगन की सबजी आलू के साथ रोटी और सबसे मीठी चीज सबसे अच्छी चीज माई फेवरेट लेकिन हेल्थ के कॉंशियस मैं नहीं खाता हूँ हेल्थ को सपोर हो गया तो बहुत अच्छा था बहुत यम्मी था थैंक्स टू मुम्मा जो इतना अच्छा खाना बनाती है हमारे निये तो व्लॉग और क्रेटिव चैनल का वीडियो अपलोड करके ऑफिस से में जैसे ही निकला तो ऑफिस के बाहर एक कुता था थोड़ा सा पतला दूबल क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं फीडर जो है वो उनको नॉन्वेज वगरा खिलाते है हम तो प्योर वेजिटेरियन है तो मैं बुला यह बिस्किट खाएगा की नहीं खाएगा तो मैंने आप देख सकते हो कितना दूबला है वो और उसको बहुत सच में भूक लगी थी प्राणी है उसकी जबान नहीं है वो बोल नहीं सकता वो कुछ कर नहीं सकता तो मैंने उसको बिस्किट खिला दिये तो शायद से अगर कल एक दो दिन से वापस अगर मिल गया तो घर से कुछ लेके जाय करूंगा और गोमाता के साथ उसको भी हम कुछ ना कुछ तो खिला देंगे कोई प्रॉब्लम वैसे है तो नहीं आपको भी सब को कह देता हो कि अगर को यह सब हैं हंगरी बर्ड मिले अंगरी एनिमल मिले तो उसको बेचारे को स्ट्रीट डॉक्स अगर हो तो अफकोस प्लीज उनको खाना खिला दो क्योंकि वह कहीं से खाना प्राप्त नही और उचलना मतलब वह बेचार स्ट्रीट पर गूमता है रस्ते पर गूमता है उसको नहीं पता कि वह गंदगी में चल रहा है कि क्या चल रहा है उसको थोड़ी समझ है तो वह चलांग मार लेता और यह कपड़े आप देख रहे हो कलरफुल कपड़े वह पूरे खराब हो है घर पर मार पड़ती वह बात अलग करेंगे उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है एक बात में आज भूल ना भूल गया था लेकिन यह बात हमें ब्लॉग के एंड में बोलनी पड़ रही है ठीक है चरो भूल जाता हो कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन कल का वीडियो देखना जरूर और भूलना मत हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो करना ट्विटर पे जाके सुबा नौ बजे आपको कोई भी एक अच्छा स्पिरिच्वल मन को शांती देने वाला वीडियो देखने को मिलेगा दें तिल दें डू लाइक कमेंट शेर टू इस वीडियो और वीडियो दोंट फगेट तो सब्सक्राइब और यूट्यूब चैनल विची जर्नी ओफ ल झाल